हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कक्षा दस भूगोल विषय के महत्वपूर्ण प्रश्नों उत्तर की सीरीज में आज हम अध्याय नंबर दो वन एवं वन्य जीव संसाधन के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्नों की चर्चा करेंगे। Rajasthan Board की नवीनतम ब्लूप्रिंट दो हज़ार चौबीस के अनुसार ये जो आपका चैप्टर है ये कितने अंकों का है? दो अंकों का चैप्टर है, जिसमें से एक अंक का एक वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी अवश्य वाला प्रश्न और एक आपका अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न एक नंबर का पूछा जाएगा। यानी इस चैप्टर से दोनों प्रश्न एक एक अंक के पूछे जाएंगे। कितने नंबर के? एक एक अंक के दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें से एक अवश्य वाला प्रश्न होगा और एक आपका अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न होगा। तो यहाँ पर हमने कुछ महत्वपूर्ण छोटे छोटे प्रश्नों को डिस्कस किया है और इन्हीं प्रश्नों में से आपका अवश्य वाला प्रश्न भी बनेगा। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। पहले बात कर रहे हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न, यानी बिल्कुल छोटे छोटे प्रश्न, इन्हीं प्रश्नों से आपका एक अवश्य वाला प्रश्न भी बनेगा। देखो पहला प्रश्न, उन्नीस सौ अट्ठासी में किस राज्य ने संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पास किया? सन उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत का वो कौन सा पहला राज्य था जिसने सबसे पहले संयुक्त वन प्रबंधन का प्रस्ताव पारित किया था? तो वो कौन सा राज्य था? उड़ीसा था। ठीक है। दूसरा प्रश्न है, टिहरी के किसानों द्वारा किस अभियान ने दिखा दिया कि रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग के बिना भी विविध फसल उत्पादन व आर्थिक कृषि उत्पादन क्या है, संभव है? तो टिहरी के अंदर जो बीज बचाओ आंदोलन किया गया था, कौन सा आंदोलन? बीज बचाओ आंदोलन और एक नवदानम आंदोलन। इन दो आंदोलनों या अभियान ने यह साबित करके या सिद्ध करके बता दिया कि बिना केमिकल्स यानी रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग किए बिना विविध फसल का उत्पादन और आर्थिक कृषि उत्पादन क्या है, संभव है। यानी इन दो अभियान या कह लो या आंदोलन कह लो, इन्होंने ये साबित करके बता दिया कि अगर हम खेती के दौरान केमिकल्स या अलग अलग प्रकार के जो रासायनिक पदार्थ है उनका अगर उपयोग नहीं करें तो भी खेती क्या है, संभव है। तीसरा प्रश्न, राजस्थान का कौन सा समाज पशु पक्षी तथा वन्य जीव प्रेमी के रूप में जाना जाता है? कौन सा समाज है वो? बिश्नोई समाज। चौथा प्रश्न, प्रोजेक्ट टाइगर वन्य जीव परियोजना कब प्रारंभ की गई? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना थी वो शुरू की गई थी सन उन्नीस सौ तिहत्तर में। कब? उन्नीस सौ तिहत्तर में। पांचवा, भारतीय वन्य जीव रक्षण अधिनियम कब लागू किया गया? कब किया गया? सन उन्नीस सौ बहत्तर में। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारतीय वन्य जीवन रक्षण अधिनियम सन उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर पारित किया गया। छठा, बक्सा टाइगर रिजर्व किस खनिज के खनन से खतरे में है? तो जो बक्सा टाइगर रिजर्व है वहां पर डोलोमाइट नामक खनिज का क्या किया जाता है, खनन कार्य किया जाता है। इसकी वजह से जो बक्सा टाइगर रिजर्व है वो क्या है, अभी वर्तमान में खतरे में है।
सातवां, भारत में उन्नीस सौ बावन में वन्य जीव किस वन्य जीव को लुप्त घोषित किया गया? तो सन उन्नीस सौ बावन में भारत के अंदर एशियाई चित्ता को क्या कर दिया गया? लुप्त घोषित कर दिया गया। आठवां प्रश्न है, भारत में विश्व की कितनी प्रतिशत जैव उपजातियों की संख्या है? भारत के अंदर विश्व की लगभग आठ प्रतिशत जैव उपजातियों की क्या है, संख्या पाई जाती है। नौवां प्रश्न है, दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट के अनुसार भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत क्षेत्रफल वन आवरण है, यानी वन से ढका हुआ है? तो वो कितना है? चौबीस दशमलव पांच छह प्रतिशत। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। दो हज़ार उन्नीस की रिपोर्ट के अनुसार भारत के अंदर जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है उसका लगभग चौबीस दशमलव पांच प्रतिशत भाग क्या है, वन क्षेत्र से या वन से ढका हुआ है। दसवां, विश्व में सर्वाधिक बिकने वाली कैंसर औषधि किस पादप से प्राप्त की जाती है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। किससे प्राप्त की जाती है? हिमालयन यव से। ठीक है, विश्व में सबसे ज्यादा बिकने वाली जो कैंसर की औषधि है वो हिमालयन यव से प्राप्त की जाती है। आगे बात करें अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न, जो कि आपके बिल्कुल छोटे छोटे प्रश्न हैं और कितने अंकों का होगा प्रश्न, ये एक अंकों का प्रश्न पूछा जाएगा। देखो, पहला प्रश्न है, आई you C N का शब्द विस्तार कीजिए, यानी आई you C N की फुल फॉर्म लिखनी है। तो आई you C N की फुल फॉर्म क्या है? अंतरराष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण और प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संघ। क्या नाम है? अंतरराष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण और प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संघ। ये आई you C N की क्या है, फुल फॉर्म है। ठीक है। दूसरा, संकटग्रस्त जातियां क्या होती है, उदाहरण दीजिए। कौन सी जातियां? संकटग्रस्त जातियां क्या होती है, आपको उदाहरण देना है। तो वे जीवों की जातियां जिनके लुप्त होने का क्या है, खतरा है। वे जीवों की जातियां जिन पर लुप्त होने का खतरा बना हुआ है, यदि लुप्त होने के कारण या परिस्थितियां ऐसी ही बनी रही तो इनका जीवित रहना क्या हो जाएगा, कठिन हो जाएगा और आने वाले समय के अंदर ये भी लुप्त जातियों की श्रेणी में शामिल हो जाएगी। उदाहरण के लिए काला हिरण, मगरमच्छ, गेंडा और शेर, यानी इन पर लुप्त होने का खतरा बना हुआ है। यदि इनके लुप्त होने के कारण या जिनकी वजह से ये लुप्त हो रहे हैं, यदि वो कारणों में सुधार नहीं किया गया तो आने वाले कुछ समय में ये भी क्या हो जाएंगे, लुप्त श्रेणी के अंदर शामिल हो जाएंगे। तीसरा प्रश्न, जैव विविधता को परिभाषित कीजिए। किसको? जैव विविधता को। तो पृथ्वी के स्थलीय और जलीय भाग पर अनेक प्रकार के जीव जंतुओं और वनस्पति का पाया जाना ही क्या कहलाता है, जैव विविधता कहलाता है। हम कह सकते हैं कि एक निश्चित क्षेत्र में जीवों में पाई जाने वाली जो विविधता है, एक निश्चित क्षेत्र में जीवों में पाई जाने वाली जो विविधता है वही कहलाती है जैव विविधता।
आगे प्रश्न संख्या चार, भारत में तथा विश्व में जैव विविधता कम होने के कारण लिखिए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत में और विश्व में जैव विविधता धीरे धीरे कम हो रही है, उसके कारण क्या है? देखो, पहला कारण है मानव के द्वारा अंधाधुंध वनों की कटाई से जीवों के आवास क्या हो गए, जीवों के आवास समाप्त हो गए या उनका क्या हो रहा है, विनाश हो रहा है। दूसरा, मानव द्वारा जीव जंतुओं का अत्यधिक शिकार करना अथवा उन्हें मारना, ये कारण भी जिम्मेदार है। तीसरा, मानव द्वारा जनित वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, हरित गृह प्रभाव जैसी स्थिति, इन स्थितियों के कारण भी जैव विविधता धीरे धीरे कम हो रही है। चौथा कारण है मानव द्वारा अनेक रासायनिक और कीटनाशकों के उपयोग द्वारा जीव जंतुओं और वनस्पति का नष्ट होना, यानी मानव के द्वारा जो अलग अलग तरह के रासायनिक और केमिकल्स का प्रयोग किया जा रहा है उसकी वजह से जीव जंतु और वनस्पति क्या हो रही है, धीरे धीरे नष्ट हो रही है। आगे बात करें प्रश्न संख्या पांच की, मानव के लिए वन्य जीवों का महत्व अथवा संरक्षण की आवश्यकता समझाइए कि मानव के लिए वन्य जीव क्यों जरूरी है। तो पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखने के लिए प्रत्येक प्रजाति का संतुलित संख्या में जीवित रहना क्या है, आवश्यक है। यानी हमारी प्रकृति का जो ये पारिस्थितिकी संतुलन है उसको अगर हमें संतुलित बनाए रखना है तो प्रकृति में प्रत्येक प्रजाति की संख्या का एक निश्चित अनुपात में होना जरूरी है तथा वन और वन्य जीवों के संरक्षण के द्वारा ही जल, वायु, मृदा की मूलभूत संरचना का बना रहना क्या है, संभव है। यदि हम वन और वन्य जीवों का क्या करेंगे, संरक्षण करेंगे, तो जल, वायु, मृदा इन सभी की जो मूलभूत संरचना है वो तभी बनी रह सकती है जब हम वन और वन्य जीवों का क्या करेंगे, संरक्षण करेंगे, उन्हें ज्यादा से ज्यादा समय तक बचाकर रखेंगे। ठीक है, इसीलिए मानव के लिए वन्य जीव क्या है, बहुत ही ज्यादा जरूरी है। छठा, प्रोजेक्ट टाइगर क्या है, समझाइए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि प्रोजेक्ट टाइगर क्या है, समझाना है। तो यह बाघ के संरक्षण के लिए बनाई गई क्या है, एक परियोजना है। बाघ वन्य जीव संरचना में महत्वपूर्ण जंगली माना जाता है। ठीक है, बाघ है वो वन्य जीव संरचना के अंदर एक महत्वपूर्ण जंगली जीव माना जाता है और उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघों को बचाने के उद्देश्य से इस परियोजना की शुरुआत की गई थी। ठीक है, आगे बात करें प्रश्न संख्या सात, जनजाति तथा आदिवासी क्षेत्रों में जनजाति तथा आदिवासी क्षेत्रों में वनों की कटाई या निम्नीकरण का प्रमुख कारण क्या है? ठीक है, जनजाति और जो आदिवासी क्षेत्र है उनमें वनों की कटाई का या निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है?
तो पूर्वोत्तर तथा मध्य भारत में स्थानांतरी या स्लेश और बर्न खेती के चलते वनों की कटाई क्या क्या हुआ है, निम्नीकरण हुआ है। यानी जो पूर्वोत्तर और मध्य भारत का क्षेत्र है वहां पर जनजाति और जो आदिवासी बहुल्य क्षेत्र है वहां पर लोग कौन सी खेती करते हैं, झूम खेती अथवा स्थानांतरित खेती करते हैं। मतलब वो जंगल के कुछ हिस्से को काट कर वहां पर खेती करते हैं और जैसे ही वो धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं वहां पर कुछ क्षेत्र को साफ करके वहां पर खेती करना शुरू कर देते हैं। इससे होता क्या है कि धीरे धीरे जो जंगल है वो कम हो रहे हैं, क्योंकि वो जैसे जैसे जगह बदलते जाते हैं वहां पर वो वनों की कटाई करते हैं और वहां पर उसे क्या करते हैं, कुछ समय के लिए खेती करते हैं, जिससे वनों की संख्या में दिन ब दिन क्या हो रही है, बहुत ज्यादा कमी हो रही है। ठीक है, आगे बात करें, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। क्या करना है आपको, सुमेलित करना है। देखो पहला दिया हुआ है Sundarban Buxa tiger reserve, Sundarban Buxa tiger reserve, तो यह कहां पर है, यह है आपका पश्चिम बंगाल में। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये प्रश्न, मैप के अंदर भी पूछा जा सकता है। तो सुंदरवन और बक्सा टाइगर रिजर्व ये दोनों कहां पर है, पश्चिम बंगाल में। कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है, उत्तराखंड में। मानस बाघ रिजर्व कहां पर है, असम में। पेरियार बाघ रिजर्व कहां है, केरल में। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहां है, मध्य प्रदेश में। और सरिस्का वन्य जीव पशु विहार कहां पर है, राजस्थान में है। ठीक है, प्रश्न संख्या नौ, लुप्त जातियां क्या है, उदाहरण दीजिए। तो वे वन्य जीव तथा वनस्पति जातियां जो इनके रहने उगने के आवासों में खोजने पर अनुपस्थित है या नहीं पाई गई। मतलब ऐसे वन्य जीव और वनस्पति जो इनके रहने या उनके उगने के आवासों में वर्तमान में क्या है, अनुपस्थित है, या हम कह सकते हैं कि जो वर्तमान में बिल्कुल क्या हो चुकी है, विलुप्त हो चुकी है, वो देखने को हमें कहीं पर भी नहीं मिलती है, उन्हें कहा जाता है लुप्त जातियां। जैसे एशियाई चित्ता और गुलाबी सिर वाली बतख, ये पहले जहां पर रहते थे, जहां पर विकसित होते थे, उन क्षेत्रों में ये अभी देखने को नहीं मिल रहे हैं। इसका मतलब ये धीरे धीरे लुप्त लुप्त प्रजातियों की श्रेणी में क्या हो गए हैं, शामिल हो गए हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, दुर्लभ जातियां क्या है, उदाहरण दीजिए। तो ऐसी जातियां जिनकी संख्या बहुत कम है या क्या है, सुभेद है, और यदि इनको प्रभावित करने वाले कारक नहीं बदले गए तो सभी सुभेद जातियां दुर्लभ जातियां क्या हो जाएगी, बन जाएगी। ऐसी जातियां जिनकी संख्या क्या है, बहुत कम है या फिर सुभेद है, और यदि इनको प्रभावित करने वाले कारक नहीं बदले गए तो जितनी भी सभी सुभेद जातियां हैं, यानी जिनकी बहुत कम संख्या बची है, वो जातियां धीरे धीरे दुर्लभ जातियों के अंदर क्या हो जाएगी, शामिल हो जाएगी। उदाहरण के लिए नीली भेड़ और गंगा नदी के डॉल्फिन, ये कौन सी में शामिल है, ये दुर्लभ प्रजातियों के अंदर शामिल है।
तो इस तरह हमने आपके अध्याय दो के जितने भी महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी प्रश्न बन रहे थे उन सभी की चर्चा ब्लूप्रिंट के अनुसार बहुत अच्छे से कर दी है। उम्मीद करता हूं सारे प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी साबित होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।